लोग परधान न्यूज चैनल में आप सभी का स्वागत है रात के देड़ बच चुके हैं और मैं में मुझूद हूँ सुलापुर शहर के शिद्धेश्वत साहथारी कारकाने के पास जिहां इस वक्त इस पुरे शेत्र में एक किलोमेटर की दूरी तक धारा 144 लगा दी गई है और ऐसे भी चर्चाएं ऐसे भी जानकारी सामने आ रही है कि आज इस चिम्नी का आखरेगी हो जिहां एक चिम्नी की होड़ी दुदाई ऐसे ही कुछ जानकारी को लेकर चर्चा को आज हमारे साथ लोग परदाननी चैनल के वरिष्ट पत्रकार अलताफ शेख है इंसे हम इस चिम्नी की जानकारी को लेकर और क्या कुछ जानकारी है हम जानने की कुछिश करें है क्या जानकारी है इस शेत्र में एक किलोमेटर तक 144 लगाई गई है क्या कहना चाहिए तो इस तरह से राजबृत बीजय आरे तरह सकता है तरह से प्रस्यासन पुलिस प्रिस्ता अटा यहां अलेलेबल नहीं है ऑ इस तरह से राज विची जा रहाए की कर दो छाओं वाले है इसकंदर हिस्सा लेने वाले हो बड़ी पईमाने से कारकाने की इर्थ और फिर्थ रज़र आ चुकी है क्या कुछ वज़ा है खीन धारा एक्षी चवेचलीस लगाई गया किया कहना चाहर है इस चुन्नी को पड़ाने वे गीराने वे कोई भादा ना हो इड्शमान ना हो इसका उड्रोण ना हो इसलिए जहां एक्षेचलीस लिए को सब्सक्रादी के कारकाने की जाएगा लोज़ियार जो है जिसको रोजिरूटी जो कही अपने घेट के अदर महनत करें जो गन्ना उगाते हैं इस कारखने में लाने के बाद ही निदि रोजिरूटी चलती है यह साकर करका नासीब शक्तर पड़ा नहीं करता बलकि यहां शेतकरों की रोजिरूटी की आस्ता जिपी किंगनी गिराने ही उनके लिए शुचित जारी की गई कि आज चुमनी गिरेगी बहुत अपसोस के साथ यह कहना पड़ रहा है कि सोलापुर्ष शहर की जो पिछले कही सालों से जो नाक रहे चुकी है इस चुमनी को बचाव के लिए बहुत से सामाजिक संगटना है राजकी पार्टिया है कर दे रहे हैं वह लुक्त यह चुमनी गिरानी की तैयार एन तो रहे हैं वेकिन गिरेगी या नहीं यह तो नहीं पताए यह तो वकत बताएगा आने वाला वकत बताया क्यों तो लगातार आज यह पहला दीन आई इसके कही बार भी जब चुमनी घिराने की जब आता है तो उसकी पूरी मरमत के साथ विरोध हुआ है चुमनी कही न कहीं बच चुकी है आज भी हो सकता है चुमनी बचे भी क्यों तो 12 बजे के बाद 12 बी जारा लागू हो चुकी थी वगर एक बचने का वक्त है यहां ना जो लगते हैं जैसी भी बुल्डोजर डंपर विंपर जो बेरी आईसी कोई भी चीद अभी तक यहां उपलब दिन नहीं है अब यह उनका क्या मंसुपा रहा होगा यह आने वाला वक्त ही बताएं यह थे हमारे साथ लोगपरदान के वरिष्ट पत्रकार अलताप्षे इन झालताप्षे